माले को नाम से पुकारते हैं ये मुर्गे, कहते हैं अना अना और ओकाका सुबह जब तब इस मुर्गे को अपना माले क दिखाई नहीं देते तब तक वो लगाता रोकाका, ओकाका की रट लगाता रहता है वसंत कामबले जब उसे आकर खाना डालते हैं और उसे पुछ कारते हैं तब जाकर वो चुप होता है क्या आपने कभी ऐसा मुर्गा देखा है जो कुकडुकू की बांग देने की बजाए अना अना और काका ओ काका की बांग लगाता है महराश्ट्री के सांगली के वसंत कामबले के घर का मुर्गा उन्हें काका ओ काका कह कर पुकारता है सुबह जब तब इस मुर्गे को अपना मालिक दिखाई नहीं देते तब तक वो लगातार ओ काका ओ काका की रट लगाता रहता है वसंत कामबले जब उसे आकर खाना डालते हैं और उसे पुछ कारते हैं तब जाकर वो चुप होता है जब ये आठ महीने का था तब वसंत कामबले इसे लेकर आये थे वहीं महाराष्ट्र में सांगली के खाना पूर की आलसन गाओं का एक मुर्गा अन्ना अना की पुकार भी लगाता है यह इनसानों की तरह बोलता है इसके मालिक लक्षमन मोहिते ने बताया कि उनका मुर्गा उन्हें अन्ना अना कहकर पुकारता है बतादें कि गाउं के अन्य लोग भी लक्षमन को अना कहते हैं दरसल वो मुर्गा पालन का काम करते हैं और उनके पास मौजूद सभी मुर्गों में से ये मुर्गा ही ऐसा है जो उन्हें अना कहकर पकारता है यही नहीं मोहिते की पत्नी द्वारा भी पकड़े जाने पर उनका मुर्गा अन्ना अन्ना बोलने लगता है और मोहिते की आवाज सुन कर शांत होता है